इस मेडिसिन का उपयोग सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या में किया जाता है। और जैसे कि जब किसी को सर्दी होता है तो आपने देखा होगा कि उनके नाक से पानी आने लगता है, उनको छींके आने आने लगता है और एक प्रकार से हम कह सकते हैं बुखार के जैसा हो जाता है, उनके बॉडी में एक प्रकार से दर्द होने लगता है और फीवर की समस्या आ जाता है। तो इन सारी कंडीशन में, इन सारी समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज को प्रेस्क्राइब किया जाता है। और इस मेडिसिन का डोज किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या, मरीज को क्या दिक्कत, क्या तकलीफ़ रहता है, क्या परेशानी रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और इस मेडिसिन को किन किन रोगों में या किस प्रकार की समस्याओं में डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इसे लेना कैसे होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे। जैसे कि सर्दियों के मौसम में आपने देखा होगा, अक्सर करके लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या, ये तो एक प्रकार से मौसम चेंज होने की वजह से भी हो जाता है या फिर अदर किसी रीजन से भी सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या हो जाता है। तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और आपने देखा होगा कि अगर किसी को सर्दी लग जाता है या फिर सर्दी हो जाता है तो सर्दी होने की वजह से उसे एक प्रकार से बुखार आ जाता है और उसके बुखार जब आता है ना तो उसके साथ में मरीज़ को ये भी देखा गया है कि उनको बहुत ज़्यादा छींकें आने लगती है, नाक से पानी आना आने लगता है या फिर आँखों से भी पानी आने लगता है कई बार। तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन एक प्रकार से आप अगर आपके शरीर में बुखार की समस्या रहती है या फिर आपके शरीर में दर्द की समस्या रहती है, आपने देखा होगा बुखार के टाइम पूरे शरीर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है, कॉमन कोल्ड की समस्या में इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए। नाक से पानी आना, बार बार छींके आना और एक प्रकार से हम कह सकते हैं आँख से पानी आना, तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये मेडिसिन करता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। ये डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए। यानी एक प्रकार से हम कह सकते हैं अगर आपको कॉमन कोल्ड की समस्या, यानी अगर आपको छींकें आ रही हैं, सर्दी लग गया है, सर्दी आने लगने की वजह से आपको बुखार हो गया है, तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये मेडिसिन करता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। और जैसे कि जब किसी को सर्दी लगता है या फिर सर्दी लगने की वजह से उसे बुखार हो जाता है तो उसके गले में ना खराश की समस्या आ जाती है। एक प्रकार से बराबर जो उसकी बोलने की आवाज़ है ना उसमें भी चेंजेस देखने को मिलता है जब किसी को सर्दी की समस्या रहती है। तो इन सारी कंडीशन में यानी इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, ये मेडिसिन लेना कैसे होता है, डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से इस मेडिसिन का डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि डॉक्टर के द्वारा जो ये मेडिसिन का डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है, जैसे मरीज़ की दिक्कत और उसकी परेशानी और उसकी समस्या को देखते हुए डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस और इस मेडिसिन का डोज, बॉडी वेट और उसके एज और उसकी दिक्कत समस्याओं को देखते हुए इस मेडिसिन का डोज निर्धारित करते हैं। बट जो एडल्ट में डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन का डोज होता है, एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम को खाना खाने के बाद में खाने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं, इस मेडिसिन का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि ये मेडिसिन लेने के बाद में अगर आपको नोजिया की समस्या होने लगे या फिर वोमिटिंग के जैसा अब हो होने लगे, आपके पेट में दर्द सा होने लगे या आपको ईचिंग की समस्या होने लगे, तो ये तुरंत मेडिसिन बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से आप जाके तुरंत संपर्क करें। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी पूरी दिक्कत परेशानी बताएं, जो भी तकलीफ़ है आपको। उसके बाद में कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा लें, कभी भी आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा खुद से उपयोग ना करें।